जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग stock split और bonus share के बारे में बात करेंगे। आपको आसान भाषा में बताऊंगा कि दोनों में अंतर क्या होता है तथा यह भी कि दोनों में से ज़्यादा फायदा किस में होता है, stock split में या bonus share में। हर एक चीज़ का जवाब मिलेगा। वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाली है आपके लिए, पूरा देखिएगा। आइए शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, पहले stock split की बात करते हैं, फिर bonus share की बात करेंगे। पहले समझिए stock split में जो यह split वर्ड है इसका मतलब क्या होता है। split का मतलब होता है तोड़ना, काटना, और यहाँ stock split का ये मतलब हुआ कि एक ही शेयर को कई भागों में तोड़ना। जब कोई कंपनी आपको stock split करती है तो अलग से कोई शेयर नहीं देती है, आपके पास जितना शेयर है उसी को तोड़कर दो चार पाँच दस बना देती है। जैसे कि एग्जांपल के माध्यम से समझिए, कोई कंपनी आपको one is to two ratio का stock split करके दे रही है। वन इज टू टू, इसका मतलब हुआ एक का दो, ये नहीं कि एक पर दो, एक का दो, यानी कि आपके पास किस कंपनी के एक शेयर है और कंपनी उस पर एक शेयर और दे रही है, अर्थात आपके पास हो गए कुल दो शेयर। यहाँ समझिए वन इज टू फाइव, इसका मतलब हुआ कि एक का पाँच, एक का पाँच, यानी कि आपके पास किस कंपनी के एक शेयर है और कंपनी अब उसको पाँच शेयर बना दी, आपके पास हो गए कुल पाँच शेयर। ऐसे अगर आता वन इज टू टेन, इसका मतलब कि एक का दस, अगर आपके पास किस कंपनी के एक शेयर होते हैं तो इसका मतलब कंपनी उसको दस शेयर बना के दे रही है। अब आपको एक एग्जाम्पल के माध्यम से मैं समझाता हूँ, इस तरह ज़्यादा समझ में आएगा। समझिए, मान लीजिए कोई व्यक्ति ए है, इसके पास किसी कंपनी के कुल दस शेयर हैं और एक शेयर का प्राइस है पचास रुपया, तो इसकी जो टोटल इन्वेस्टमेंट हो गई वो हो गई पाँच सौ रुपया। यहाँ तक बातें समझ में आई आपको। अब मान लीजिए कोई कंपनी इसको वन इज टू फाइव का stock split करके दे रही है, तब इसके कुल शेयर्स पर क्या अंतर पड़ेंगे। वन इज टू फाइव, इसका मतलब एक का पाँच, अर्थात इस व्यक्ति के पास कुल दस शेयर हैं तो दस का पचास, इसके पास कुल शेयर्स हो गए पचास। अब देखिए शेयर प्राइस पर क्या अंतर पड़ेगा, तो शेयर प्राइस वन फिफ्थ हो जाएगा, अर्थात जो कुल शेयर प्राइस है उसमें पाँच से डिवाइड कर देंगे, तो जब पचास में पाँच से डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा दस। इस तरह इसके stock split होने के बाद जो इन्वेस्टमेंट हो जाएगा वो हो जाएगा पचास मल्टीप्लाई टेन, अर्थात पाँच सौ। मतलब ये कि stock split होने के बाद भी इन्वेस्टमेंट में कुछ खास अंतर, कुछ अंतर ही नहीं पड़ा। अंतर कहाँ पड़ा, तो सिर्फ शेयर्स में, क्योंकि शेयर्स की संख्या बढ़ गई, और शेयर प्राइस में, क्योंकि शेयर का जो प्राइस है वो बहुत कम हो गया। अब आप समझिए कंपनी stock split क्यों करती है, इसके दो कारण हैं। एक तो जब कंपनी को लगता है कि उसके शेयर्स के प्राइस काफ़ी अधिक हो गए हैं, हर कोई उसको अफोर्ड नहीं कर सकता है, तब कंपनी stock split कर देती है। इससे शेयर्स का प्राइस जो होता है कम हो जाता है, उसके बाद हर कोई इस कंपनी के शेयर को बाई कर सकता है। दूसरा यह है कि एक मार्केट में पॉजिटिव सेगमेंट जाता है, कंपनी जब भी stock split करती है तो इससे लगता है कि कंपनी कुछ कर रही है। तो उम्मीद करता हूँ आपको stock split आसान भाषा में समझ में आया होगा। अब आइए bonus share के बारे में बात करते हैं कि bonus share क्या होता है। समझिए, bonus को एज ए रिवार्ड के तौर पर लिया जाता है। bonus अर्थात कुछ अलग कंपनी दे रही है। bonus का मतलब होता है कि एक शेयर के अलावा कई अन्य शेयर मिलना। stock split में यह था कि एक ही शेयर को तोड़कर कई अन्य शेयर बना देना, लेकिन bonus का मतलब होता है एक शेयर पर कुछ अलग से कंपनी शेयर आपको दे रही है। जैसे यहाँ आप समझिए वन इज टू वन, इसका मतलब हुआ एक पर एक एक्स्ट्रा, यानी कि आपके पास इस कंपनी के एक शेयर थे, कंपनी एक शेयर और दी, आपके पास कुल दो शेयर हो गए। लेकिन यहाँ ध्यान दीजिएगा वन इज टू वन में इस जो राइट साइड वाला होता है ना वो ओरिजिनल, वो आपका शेयर होता है, और लेफ्ट साइड वाला जो शेयर लिखा गया है वन, वो कंपनी दे रही है। यहाँ समझिए वन इज टू टू, इसमें टू आपका शेयर है, मतलब आपके पास दो शेयर है, और लेफ्ट साइड में जो वन है वो कंपनी दे रही है। वन इज टू टू का मतलब है दो पर एक एक्स्ट्रा, यानी कि अब आपके पास कुल तीन शेयर हो गए। थ्री इज टू वन का मतलब हुआ कि एक पर तीन एक्स्ट्रा, यानी कि आपके पास किसी कंपनी के एक शेयर है, कंपनी और अलग से उस पर तीन शेयर दे रही है, अर्थात टोटल आपके पास चार शेयर हो गए। जबकि यहाँ क्या था, वन इज टू टू का मतलब था कि एक ही को तोड़कर कंपनी दो शेयर बना दे रही है, लेकिन यहाँ वन इज टू टू का मतलब है कि कंपनी दो शेयर आपके पास है और एक शेयर एक्स्ट्रा आपको अलग से दे रही है। तो इसमें bonus में कुछ अंतर समझ में आया। bonus में कंपनी अलग से शेयर देती है, ना कि आपके पास जो पहले से उसी को तोड़ देती है। अब एक एग्जाम्पल के माध्यम से मैं आपको समझाता हूँ, समझिए। मान लीजिए कोई व्यक्ति ये है, इसके पास किसी कंपनी के कुल दस शेयर हैं और एक शेयर का प्राइस है तीस रुपया, तब इस व्यक्ति का टोटल इन्वेस्टमेंट हो गया ती-, तीन सौ रुपया। ओके, यहाँ तक बातें समझ में आई। अब मान लीजिए कोई कंपनी इसको टू इज टू वन का bonus दे रही है, bonus देने के बाद क्या अंतर पड़ेगा, तो समझिए इसके पास जो कुल शेयर हैं वो हो जाएंगे तीस, क्योंकि टू इज टू वन का मतलब हुआ एक पर दो एक्स्ट्रा, इस तरह दस पर बीस एक्स्ट्रा, अर्थात कुल तीस शेयर हो गए। यहाँ तक बातें क्लियर हो गई। अब समझिए शेयर प्राइस पर क्या अंतर पड़ेगा, तो शेयर प्राइस वन थर्ड हो जाएगा। यहाँ भी जैसे यहाँ वन फिफ्थ हो गया था तो यहाँ वन थर्ड हो जाएगा, अर्थात तीस में हम लोग तीन से डिवाइड करेंगे तो शेयर का प्राइस हो गया दस, एक शेयर का प्राइस हो गया दस, तो इस तरह तीस शेयर का टोटल इन्वेस्टमेंट हो गया तीन सौ। यहाँ भी आप देखिए इन्वेस्टमेंट पर कोई अंतर नहीं पड़ा, अर्थात कंपनी चाहे bonus दे चाहे stock split करे, आपके इन्वेस्टमेंट पर कोई अंतर नहीं पड़ेगा, ना कम होगा ना ज़्यादा होगा। ज़्यादा क्या होगा, आपके पास नंबर्स ऑफ शेयर्स ज़्यादा हो जाएंगे, और कम क्या होगा, तो शेयर्स के प्राइस कम हो जाएंगे, bonus में भी और stock split में भी। एक प्रकार से देखें तो stock split और bonus में कुछ कोई अंतर नहीं है, लेकिन थोड़ा सा बस अंतर यह है कि bonus में कंपनी अलग से एक शेयर देती है और stock split में यह अंतर है कि आपके पास जो शेयर है उसी को तोड़कर दो चार दस बना देती है। बाकी इन्वेस्टमेंट पर ना तो इसमें असर अंतर पड़ता है ना इसमें अंतर पड़ता है, इन्वेस्टमेंट आपका सेम ही रहता है। अब समझिए bonus क्यों देती है कंपनी। bonus देने के पीछे भी दो कारण है। एक तो जब कंपनी को डिविडेंड देने का मन नहीं करता है तो कंपनी आपको bonus देके बहला देती है, फुसला देती है। दूसरा ये कि इससे भी पॉजिटिव सेगमेंट जाता है मार्केट में कि कंपनी कुछ दे रही है। फिर भी stock split और bonus में लोग bonus को ज़्यादातर ही देते हैं क्योंकि इसमें कुछ एक्स्ट्रा मिलने की, एक्स्ट्रा मिलने जैसा लगता है। तो उम्मीद करता हूँ मैं जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर मन में कोई सवाल है तो मुझसे पूछिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।